बिग बोस सीजन 14 में पार्टिसिपेट करने को लेकर लगातार नए नए नामों के खुलासे हो रहे हैं इसे बीच में कुछ यूट्यूबर्स के भी नाम सामने आएं जिनमें सबसे ज़ाधा चर्चत नाम है कैरी मिनाती का केरी मिनाती नाम ही ऐसा है जो एकदम से यूट्यूब वसस टिक टॉक के लड़ाई के बाद बहुत जादा चर्चा में हो गया था क्योंकि उनों एक वीडियो ही ऐसा बनाया अब आपको बता दे कि इसी पॉपलारिटी को भुनाते कोई मेकर्स उन्हें शो में बुला सकते हैं लेकिन बात आती है कि केरी मिनाती तो कुछ दिन पहले बना कर चुके हैं तो अब all of a sudden ये बात कैसे आ रही है तो चलिए बैवेशालिक हो कि आपको बताती हूँ कि केरी मिनाती शो में आएंगे या नहीं तो जैसा कि आप जानते है कि केरी मिनाती अपने YouTube चैनल पर लोगों को रोस्ट करते हैं और उसी चैनल से उनकी अच्छी खासी पॉपलारिटी है इसी बीच में उनकी फैंस को जो पता चला कि वो बिगोस के घड़ में जा रहे हैं तो भाई उनकी फैंस हो गए नारास और उनसे कहा कि भाई मत जाओ तो उन्होंने कहा कि मैं नहीं जाओगा लेकिन फिर भी लगातार ख़बरों का सिलसला जारी है कि कैरे विग बोस 14 में जाएंगे और अब फाइनली इन ख़बरों से परिशान हो करके कैरे बिनाती ने एक ट्वीट किया कैरे बिनाती ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि आप लोग परिशान मत होएं इस तरीके से कैरे ने अपने फैंस को दे दी है एक राहती सास और वो भी अब शान्थ हो गया है लेकिन मज़े की बात तो यह है कि यूट्यूबर बुवन बाम ने कैरे के स्वीट पर रिपलाई दिया है जे हां उन्होंने कहा कि भाई तू अगले साल भी जाएगा क्योंकि पिछले चार सालों से लगातार मैं भी विग बोस का हिस्सा हूं जे हां बुवन बाम एक ऐसे यूट्यूबर है जिनका भी नाम लगातार विग बोस में पाटिसिपेट करने को लिकर पो रहा है और जब से केरी मिनाती पॉपुलारिटी में इतने जादा आगे हो गए है तो अब उनका नाम जोड़ा जा रहा है और इसी में भुवन बाम को रिप्लाइ करते हुए उन्होंने लासिंग एमोटी शेय की है जानकारी कैसी लगे नीचे कमेंट्रेशन में जोरू बताईएगा और ये भी बताईएगा कि क्या आप केरी मिनाती को विगोस के खर में देखना चाहते हैं और बागे सभी खबरों के लिए चैनल के साथ बने रहे हैं अभी के लिए बस दता है धन्यवाद